हेलो स्टूडेंट्स, आज 15 march 2019 है और आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs लेकर आया हूँ। जो लोग पहली बार हमारे चैनल पे आ रहे हैं, डेली सबसे पहले Current Affairs देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस तरह के बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जो भी इस तरह का वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। आज के Current Affairs का PDF नीचे डिस्क्रिप्शन से आप डाउनलोड कर सकते हैं। आप daily current affairs का PDF हमारे Telegram से भी डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो के अंत में आपसे दो क्विज करूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है और वीडियो देखने के बाद पसंद आता है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, तेरह मार्च को कौन सा बैंक पहली बार छः ट्रिलियन रुपए के बाजार पूंजीकरण की सीमा को पार करने वाला देश का तीसरा फर्म बन गया है? H D F C bank. Option A right answer है। इसके पहले भारत की दो कंपनियां हैं जो छः ट्रिलियन रुपए के बाजार पूंजीकरण की सीमा को पार कर गई हैं। तो उसमें पहले स्थान पे है टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज और दूसरे स्थान पे है रिलायंस। H D F C bank जो है अब तीसरा ऐसा भारत का फर्म बन गया है जो छः ट्रिलियन रुपए के बाजार पूंजीकरण को पार कर लिया है। अब इस बैंक के बारे में हम जान लेते हैं। इस बैंक की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौरानवे में। हेडक्वार्टर मुंबई में है। वर्तमान में इसके प्रबंध निदेशक हैं आदित्य पुरी और गैर कार्यकारी अध्यक्ष हैं श्यामला गोपीनाथ। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व किडनी दिवस कब मनाया गया है? ये मनाया गया है चौदह मार्च को। ऑप्शन बी राइट आंसर है इसका। हर वर्ष मार्च के दूसरे बृहस्पतिवार यानी थर्सडे को यह दिवस मनाया जाता है। तो इस बार चौदह मार्च को दूसरा थर्सडे पड़ा था, इसलिए विश्व किडनी दिवस इसी दिन मनाया गया। अच्छा, दो हज़ार उन्नीस का क्या विषय है? Kidney health for everyone everywhere. ठीक है, इस वर्ष का ये विषय है, थीम। अगला क्वेश्चन है, तेरह मार्च को भारत और किस देश के बीच अल नगाह तृतीय नामक संयुक्त सैन्य अभ्यास निजवा में शुरू हुआ? तो भारत और ओमान के बीच में शुरू हुआ है। ओमान के निजवा में इस संयुक्त सैन्य अभ्यास का आयोजन किया जा रहा है। ठीक है, इस अभ्यास में ओमान के दस्ते का नेतृत्व जबल रेजिमेंट तथा भारतीय दस्ते का नेतृत्व गढ़वाल राइफल रेजिमेंट की दसवीं बटालियन कर रही है। ओमान आंसर है, इसके बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले मैप देखिए, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर है ओमान।
ओमान एक खाड़ी देश है। यहाँ पे सऊदी अरब भी है, यूनाइटेड अरब अमीरात भी है, येमेन भी है, ये सारे के सारे खाड़ी देश हैं। ओमान की कैपिटल मस्कट, यहाँ के सुल्तान हैं और प्रधानमंत्री, सुल्तान और प्रधानमंत्री दोनों हैं काबूस बिन सैद अल सैद, और मुद्रा चलती है जिसका नाम है रियाल। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय कैबिनेट ने दमन एंड दीव सिविल कोर्ट संशोधन विनियमन 2019 और दादरा एवं नगर हवेली नागरिक न्यायालयों और विविध प्रावधान संशोधन विनियमन 2019 को संविधान के किस अनुच्छेद के तहत मंजूरी दे दी है? तो इस संशोधन विनियमन को संविधान के अनुच्छेद 240 के तहत मंजूरी दी गई है। ऑप्शन डी राइट आंसर है इसका। इस संशोधन से मौजूदा सीमित आर्थिक क्षेत्राधिकार के कारण वादियों को अपील दायर करने के लिए मुंबई नहीं जाना होगा तथा साथ ही न्याय देने वाली प्रणाली को तीव्र बनाने में भी मदद मिलेगी। तो जैसा कि आप जानते हैं, मुंबई उच्च न्यायालय के अंतर्गत ये दोनों केंद्र शासित प्रदेश आते हैं, दमन एंड दीव तथा दादरा एवं नगर हवेली। चलिए अगला क्वेश्चन है, 14 मार्च से कहाँ पर विशेष ओलंपिक विश्व खेल 2019 का आयोजन शुरू हुआ है? विशेष ओलंपिक विश्व खेल, इसको इंग्लिश में बोलेंगे स्पेशल ओलंपिक वर्ल्ड गेम्स। तो इसका आयोजन शुरू हुआ है यूनाइटेड अरब अमीरात में। ऑप्शन ए राइट आंसर है इसका। यह पहली बार किसी पश्चिमी एशिया देश में आयोजित किया जा रहा है ये वाला गेम, ठीक है। इसमें 200 देशों के लगभग 7,500 एथलीट भाग ले रहे हैं। यूनाइटेड अरब अमीरात आंसर है, इसके बारे में जान लीजिए। अभी हम लोगों ने मैप देख लिया है। यूनाइटेड अरब अमीरात की कैपिटल है अबू धाबी। राष्ट्रपति हैं खलीफा बिन जायद अल नहयान, प्रधानमंत्री हैं मोहम्मद बिन राशिद अल मखदूम। मखदूम होगा, मखलूम नहीं होगा, मखदूम होगा, ठीक है। और मुद्रा चलती है जिसका नाम है दिरहम। अगला क्वेश्चन है, हॉकी प्रतियोगिता बॉम्बे गोल्ड कप 2019 का खिताब किसने जीता है? तो यह खिताब जीता है इंडियन ऑयल ने। ऑप्शन बी राइट आंसर है इसका। पंजाब और सिंध बैंक को हराकर इसने यह खिताब जीता है। इंडियन ऑयल जो है 2018 में भी बॉम्बे गोल्ड कप का खिताब जीती थी। अगला क्वेश्चन है, राकेश मखीजा किस बैंक के गैर कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं? ये एक्सिस बैंक के गैर कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं। गैर कार्यकारी अध्यक्ष को इंग्लिश में नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन बोलते हैं, ठीक है। तो एक्सिस बैंक के बने हैं राकेश मखीजा। और इस बैंक के बारे में जान लीजिए। एक्सिस बैंक की स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में की गई थी। हेडक्वार्टर मुंबई में है और वर्तमान में इसके प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं अमिताभ चौधरी।
अगला क्वेश्चन है, तेरह मार्च को जीवन बीमा निगम के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए? एम आर कुमार, ये एल आई सी के नए अध्यक्ष बने हैं। ऑप्शन ए राइट आंसर है इसका। और दो प्रबंध निदेशकों की भी नियुक्ति की गई है, एक हैं विपिन आनंद और एक हैं टी सी सुशील कुमार। इसे भी आप नोट कर लीजिएगा कि एल आई सी के प्रबंध निदेशक कौन बने हैं, तो दो लोग बने हैं, विपिन आनंद तथा टी सी सुशील कुमार, और अध्यक्ष बने हैं M R Kumar. L I C का इंग्लिश में फुल फॉर्म होता है life insurance corporation of India. इसकी स्थापना 1 सितंबर 1956 को की गई थी। हेडक्वार्टर मुंबई में है। अगला क्वेश्चन है, वनडे क्रिकेट के इतिहास में सबसे तेज 8000 रन बनाने वाले तीसरे खिलाड़ी कौन बन गए हैं? रोहित शर्मा बन गए हैं। ऑप्शन ए राइट आंसर है इसका। इन्होंने कुल 200 ओडीआई मैचों में यानी वनडे इंटरनेशनल मैचों में 8000 रन बनाए हैं। ठीक है, तो ये तीसरे खिलाड़ी बन गए हैं। पहले खिलाड़ी कौन है? विराट कोहली हैं। इन्होंने मात्र 175 ओडीआई मैचों में 8000 रन बना चुके हैं। और दूसरे स्थान पे हैं साउथ अफ्रीका के प्लेयर ए बी डिविलियर्स, वे एक सौ बेरासी ओडीआई मैचों में 8000 रन पूरे किए थे। अब रोहित शर्मा तीसरे स्थान पे आ गए हैं। ठीक है, एक चीज़ और जानिए, सौरभ गांगुली जो हैं इन्होंने भी 200 वनडे इंटरनेशनल मैचों में 8000 रन पूरे किए थे। तो इसी के साथ रोहित शर्मा गांगुली के साथ तीसरे स्थान पर हैं। ठीक है, इन दोनों ने 200 वनडे मैचों में 8000 रन बनाने का खिताब हासिल किया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में मर्सर द्वारा जारी सिटी लिवेबिलिटी इंडेक्स 2019 में पहले स्थान पे कौन है? इसमें पहले स्थान पे है Vienna. Option B right answer है इसका। 231 देशों की सूची में ये पहले स्थान पे है। ऑस्ट्रिया की राजधानी है वियना। पहले स्थान पे ये है तो दूसरे स्थान पे कौन है? ज्यूरिख है। और तीसरे स्थान पे ऑकलैंड और म्यूनिख, ये दोनों हैं। म्यूनिख जो है स्विट्जरलैंड का एक शहर है, ज्यूरिख और म्यूनिख दोनों। अब हम इसी रैंक में भारतीय शहरों के बारे में जान लेते हैं। भारतीय शहरों में हैदराबाद और पुणे ये दोनों एक सौ तैंतालीसवें स्थान पे हैं। बेंगलुरु एक सौ उनचासवें स्थान पर है। चेन्नई एक सौ इक्यावन एक सौ इक्यानवें स्थान पर है। मुंबई एक सौ चौवनवें स्थान पर है, वन फिफ्टी फोर्थ, और कोलकाता जो है एक सौ साठवें स्थान पर है। ठीक है, यह इंडेक्स शिक्षा, स्वास्थ्य, पर्यावरण और पारिस्थितिकी, परिवहन, सामानों की उपलब्धता तथा आर्थिक वातावरण के आधार पर जारी किया गया है। अब इस क्वेश्चन का आंसर है वियना, जो कि ऑस्ट्रिया की राजधानी है। अब हम ऑस्ट्रिया के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले मैप देखिए। ऑस्ट्रिया एक यूरोपियन कंट्री है।
आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये है ऑस्ट्रिया, इसी के पास में इटली है, हंगरी है, स्लोवाकिया है, चेक रिपब्लिक है, जर्मनी है, ठीक है, स्विट्जरलैंड भी है इसी के पास में। चांसलर है यहाँ की सेबेस्टियन कुर्ज, राष्ट्रपति हैं अलेक्जेंडर वान डेर बेलेन और मुद्रा चलती है यूरो। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में हुए समझौते के तहत भारत में कुल कितने अमेरिकी परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित किए जाएंगे? तो भारत में कुल छः अमेरिकी परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित किए जाएंगे। ऑप्शन सी राइट आंसर है इसका। तेरह मार्च को वाशिंगटन में आयोजित भारत अमेरिकी सामरिक सुरक्षा वार्ता के नौवें संस्करण में यह समझौता किया गया। इसी वार्ता में भाग लेने के लिए हाल ही में विदेश सचिव विजय केशव गोखले अमेरिका गए हुए थे। तो ये था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब चलिए कल के क्वेश्चन का आंसर बता देता हूँ। पहला क्वेश्चन था, बारह मार्च से कहाँ पर आहार अंतर्राष्ट्रीय खाद्य एवं आतिथ्य उत्सव का आयोजन शुरू हुआ है? सभी लोगों ने आंसर सही दिया था, नई दिल्ली सही उत्तर था। दूसरा क्वेश्चन था, वर्तमान में भारत के गृह सचिव कौन है? इसका भी आंसर सभी लोगों ने सही दिया था, राजीव गौबा वर्तमान में भारत के गृह सचिव हैं, यानी होम सेक्रेटरी। ऑप्शन में आपको जो विजय केशव गोखले दिख रहे हैं ये हैं विदेश सचिव, सुभाष चंद्र गर्ग जो हैं ये हैं वित्त सचिव, संजय मित्रा जो हैं ये हैं रक्षा सचिव। अब चलिए आज का क्वेश्चन करता हूं जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है। पहला क्वेश्चन है, Spanish football club Real Madrid के कोच के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? दूसरा क्वेश्चन है, वर्तमान में लोकसभा की कितनी सीटों पर चुनाव कराए जाते हैं? दोनों का आंसर नीचे कमेंट में जरूर लिखिएगा। और जो लोग पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जो भी इस तरह का जीके और करंट अफेयर का वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा।